हेलो, कैसे हो सब लोग? आज हमारा डे सेवन, डे 9 है, सॉरी डे 9 है। ओके, तो आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, क्योंकि नॉर्मली ग्रामर के अंदर ये टॉपिक पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है और हम लोग मिस्टेक्स उसमें बहुत सारा करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। ये है फ्यूचर टेंस के बारे में थोड़ा सा हम थोड़ा ध्यान देंगे, इसके अंदर क्या आता है। देखिए, मैं पहले भी आपको बताया था कि इसके अंदर ये जो अगर आपने कहीं भी विल देख लिया, समझ जाना वो फ्यूचर टेंस है, समझ में आया? तो अभी <clears throat> अभी हम बहुत सारे फॉर्म्स देखेंगे उसके। तो जैसे विल है, अगर विल है, फिर शैल है, है ना, फिर उसके बाद में कैन है, ओके, फिर आप मे है, मस्ट है, है ना। और <clears throat> देखिए ये ऐसे will, shall, can, may, must, है ना। तो ये, ये एक ये आप कहीं भी देखेंगे तो आप फ्यूचर टेंस में आ जाता है ये सब चीज़ें। अभी दूसरा ऐसा है कि इसके अंदर विल का वुड भी फॉर्म आता है, ओके, शैल का शुड आता है, ओके, कैन का कुड आता है, है ना, मे का माइट आता है और मस्ट का भी माइट आता है। तो <clears throat> इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता रहता है, कुड क्या है ये उस तरह से। अभी इसको ग्रामर में मॉडल्स कहते हैं, मॉडल भी कहते हैं, आपने सुना रहेगा, लेकिन ये शब्दों का मैं यूज़ नहीं करता हूँ, मैं आपको डायरेक्ट इसका यूजेज बताने वाला हूँ। ओके, तो अभी देखिए ये जो विल है, shall, can, may, my, must, ये कहाँ पे होता है? जब आप गारंटी से मतलब कुछ करने जा रहे हो, आप कुछ ना गारंटी से करने जा रहे हो, मतलब 100% जब आप करने जा रहे हो that I will go to school, मतलब आज आप स्कूल जाने वाले हैं, है ना, उस हिसाब से। तो अभी देखिए आज अभी एक मतलब लेटेस्ट अपडेट ऐसा है कि जो विल है ना, ये हर जगह यूज़ हो जाता है और विल आप मतलब कॉमनली यूज़ होता है। पहले क्या था, शैल अलग होता था, विल अलग होता था।
अभी will shall normally वो उसको will shall के जगह भी will use करते हैं, तो इसके अंदर कुछ उसका अर्थ सब एक ही है, तो आपका कन्फ्यूजन कम हुआ है ना। अभी दूसरी बात है, ये जो वुड है इसके अंदर, इनके अंदर ये जो इस टाइप के जो शब्द होते हैं इसके अंदर दो ये होता है, मतलब उसका कैसा होता है कि जब आप डाउटफुल हो, जब आप डाउटफुल हो तो आप उसको वुड कर सकते, जब हंड्रेड परसेंट नहीं हो तो वुड का यूज़ करते हैं सकते हैं एक। और जो दूसरा है वो है रिस्पेक्ट। जब आदर देते हो किसी को तो उस वक्त भी आप वुड का, आप ये जो डी डी जो जैसे वर्ड्स आ रहे हैं इसका यूज़ करते हैं। तो इसमें कैसा है कि देखिए वो आप जैसे would you like to take tea, ऐसा आप यूज़ कर सकते हैं, है ना, जैसे रिस्पेक्टफुल है, है ना। Should I help you to take juice, whatever it is, है ना, है ना। Could I help you in your work, है ना। ये सभी चीज़ें आपका uh, मतलब रिस्पेक्ट में आ जाता है या डाउटफुल में भी आता है, है ना। I might come, sure नहीं है, I might come, तो उस हिसाब से मतलब उसका यूज़ हो जाता है, हैं। तो देखो डाउटफुल और रिस्पेक्ट में इन दोनों का चीज़, दोनों का यूज़ होता है, इतना जानना ज़रूरी है। ओके, अभी इसके आगे और जो एडवांस में है वो भी बताता हूँ मैं आपको। आ, तो फिर अभी और भी देखते हैं आगे। तो ऐसा है कि want to, है ना, गोइंग टू, हाँ, सपोज टू, हाँ, जैसा गॉट टू, ओके, ऐसे भी कुछ शब्द आते हैं, ये भी फ्यूचर टेंस में ही होता है, हाँ, जैसे कि नीड टू, ओके, अभी हैज़, have to, ये जो है ना, ये ये सब चीज़ें मतलब फ्यूचर टेंस में यूज़ करते हैं। देखिए आपको बताता हूँ फॉर एग्जांपल, मतलब I want to, I want to do that, मतलब मैं चाहता हूँ करने के लिए, है, I am going to do that, मैं वो करने जा रहा हूँ, है ना। तो इसमें I am suppose to do it, मैं, मुझे वो करना चाहिए, अभी तक किया नहीं है। तो ये सब फ्यूचर टेंस में। I she you need to do that, आपको करना चाहिए, है ना, you got to do it, है ना। अभी हैज़ हैव, तो ये अभी he has to do that, उसे करना चाहिए। I have to do it, है ना, मेरे, मुझे करना चाहिए। तो ये जो करना चाहिए ये अभी तक मतलब मैंने किया नहीं, ये, ये इसको सब हम लोग मतलब फ्यूचर टेंस में यूज़ करते हैं। ओके, अभी ये एक पार्ट है। अभी इसके बाद में दूसरा एक मैं आपको फ्यूचर का एक वर्ड बताता हूँ, जो कि वो सिंगल वर्ड है, वो है if, I F, if. अभी ये जो वर्ड एक ऐसा है, आप कोई भी सेंटेंस के सामने अगर आपने इफ़ लगा दिया तो वो फ्यूचर में चले जाता है, उसका मतलब फ्यूचर में हो जाता है। जैसे I am reading, है ना, I am reading, तो आगे अब ये सेंटेंस है, तो इसके आगे आप इफ़ लगा दो, if, if I am reading, अगर मैं पढ़ रहा होता, तो मतलब अगर आ गया हो इफ़, तो ये इफ़ ए वर्ड ऐसा इंग्लिश में एकमात्र एक वर्ड ऐसा है जो कि कहीं भी लगा दो, कोई भी सेंटेंस के सामने लगा दो तो वो फ्यूचर में चले जाता है। वेरी सिंपल है ना। तो अभी आपको समझ, अभी आप दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कोई, that he is singing, he is singing मतलब वो गाना गा रहा है ना, तो उसके सामने इफ़ लगा दो, if he is singing, अगर वो गाना गा रहा है तो मैं नहीं आऊँगा, I will not come, if he is singing, है ना, I will not listen. कुछ भी आप इसका सेंटेंसेस बना, तो इफ़, इफ़ एक ऐसा वर्ड है कोई भी सेंटेंस के सामने आ गया तो वो फ्यूचर में कन्वर्ट कर देता है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, अभी कुछ वर्ड है जो कि ऐसे ही दिखते हैं, जैसे अभी आपको बोलता हूँ, बताता हूँ, यूज्ड टू, हाँ, वो भी फ्यूचर टाइप दिखते हैं लेकिन ये फ्यूचर में नहीं यूज़ होता है, है ना। ये हैपन्स टू, हैपेंड टू, ये दोनों एक्चुअली एक ही में आता है, हैपन्स टू और हैपन टू। और ये यूज टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये कभी भी आपकी पुरानी आदतें बताता है, यानी कि पुरानी आदत यानी कि आपकी आदतें, पुरानी। ओके, ये लेकिन ये फ्यूचर टेंस में नहीं है, ये जाता है पास्ट में। दिखने के लिए use to, happens to, happen to ये दिख रहा है, लेकिन ये एक्चुअली होता, यूज़ होता है पास्ट में। ओके, तो देखिए यूज टू, अभी मतलब कोई भी चीज़ को आप अगर यूज टू डाल दिए तो आप, आपकी पुरानी आदत है। I use to swim, I use to study, I use to study मतलब मैं पहले पढ़ाई करता था। आई यूज टू सिंग, मैं पहले गाना गाता था। आई यूज टू यानी कोई भी काम बोल दो आप, आई यूज टू रन, मैं पहले भागता था, है ना। तो ये सब चीज़ें यूज टू में हो जाता है। हैपन्स टू, ऐसा हुआ करता था। हैपन्स टू मतलब ऐसा हुआ करता था। He happens to be my friend, वो मेरा फ्रेंड हुआ करता था, है ना। था मतलब वो पास्ट टेंस में यूज होता है, है ना। हैपन टू, है ना। It happen to be my hobby, मेरे हॉबी हुआ करती थी वो, मतलब मेरा हॉबी जो है वो, वो हुआ करता था, ऐसा मतलब ये दोनों का है। तो ज़्यादा नहीं है, एक और दो ही है इसके अंदर, तो आप ये पास्ट टेंस में यूज़ करना। ओके, तो अभी ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया है, है ना। तो अभी और एक मैं आपका डाउट क्लियर करता हूँ, वो है perfect टेंस का। Perfect टेंस का तो एक सेंटेंस हम perfect टेंस का जो बनाए थे कल, वही बनाते हैं। I have eaten a mango. Okay, हमने यहाँ एप्पल लिया था, अभी मैंगो कर दिया। ओके, ठीक है। तो उसके अंदर आपको देखो ये जो ईटन है, ये ये वर्ब का आपको फॉर्म देखना है। ये वर्ब का फॉर्म मतलब का कैसा था, कैसा था, ईट, कितने फॉर्म है, ईट, एट, ईटन, है ना। फिर इसके आगे ईटिंग, है ना, फिर ईट्स, है ना, will eat, will eat, है ना। मैंने आपको ऐसा सिखाया था कि इतने फॉर्म होते हैं, छः फॉर्म बनते हैं। तो इसमें मेन जो ये वाला जो फॉर्म है, ईटन फॉर्म जो हमने यूज़ किया है, तो ये क्या है, ये जो थर्ड फॉर्म है ना, कभी भी perfect टेंस में यूज़ होता है, समझा। Perfect टेंस, जो परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, जो भी टेंस रहेगा, परफेक्ट जहाँ पे नाम आएगा वहाँ पे आपका ये यूज़ होगा, थर्ड फॉर्म। वो देखो फर्स्ट, सेकेंड, ये जो थर्ड फॉर्म है ये यूज़ होगा।
समझ में आया? तो आपको आँख बंद करके थर्ड फॉर्म यूज़ करना है, आप ना कि आपको ये यूज़ करना है, है ना। I have ate a mango नहीं आएगा, I have eaten a mango आएगा perfect tense में। हम्म? तो ये एक मतलब चीज़ है जिस पे आपको ध्यान देना है। मैं जो भी बता रहा हूँ अभी हाईलाइट कर रहा हूँ, जो जो चीज़ों पे ध्यान देना है आपको, बाकी सबको बाकी कुछ नहीं। अभी दूसरी बात, ये जो थर्ड फॉर्म है ये पैसिव में भी आता है, कोई भी पैसिव के अंदर थर्ड फॉर्म आता है। अभी देखो ये किस में आ गया, ये परफेक्ट में आ गया। अभी पैसिव में कैसा करेंगे हम, इसको उल्टा करते हैं, क्योंकि ये वाला जो नाउन है और इसके अंदर ये नाउन है, तो हम इसको ये नाउन को पहला लेते हैं, है ना। A mango is eaten by me, okay. तो यहाँ भी आपने देखा थर्ड फॉर्म आया। तो ये भी आपको है ना, मतलब ये किस में लिया जाता है, अपना पैसिव में, ओके। तो पैसिव के अंदर आपको कभी भी कोई भी पैसिव फॉर्म में थर्ड फॉर्म ही लेना है, बाकी कोई फॉर्म नहीं लेना है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और perfect tense में आपको थर्ड फॉर्म लेना है, ओके। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे गलतियाँ ज़्यादातर करते हैं स्टूडेंट्स, और ये स्पीच में भी गलतियाँ करते हैं यहाँ पे। तो ये चीज़ों को मैंने सिर्फ हाईलाइट किया है, ओके। तो मुझे लगता है आज के लिए इतना काफ़ी है, ओके। तो सिंपल है ये सब चीज़ें। तो हर रोज़ मैं यही बोलता हूँ कि सब्सक्राइब बटन दबाइए, नोटिफिकेशन के स्विच ऑन कीजिए, टर्न ऑन कीजिए, है ना, बेल आइकॉन को दबाइए, और आपको ये पसंद आया तो आपके फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, उनका भी फ़ायदा होगा। Okay, all the best for today. कल फिर मिलते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। चलेगा।